मेरी बुआ की शादी थी और मैं छह साल का था। मेरे पिताजी बर्तन खरीदने गए। शादियों में पहले बर्तन दिए जाते थे, ये देगची दी जाएंगी, ये ये परात दी जाएगी, ये सब चीजें दी जाएंगी। गांव में शादी थी तो मैंने अपनी माँ से कहा कि मैं भी जाना चाहता हूँ, मैं बाजार जाना चाहता हूँ। उन्होंने कहा बहुत देर लगेगी, लेकिन मैं चला गया। मैं गया तो पीतल के बाजार में जब सामान खरीदने के लिए मेरे पिता और मेरे दादा दोनों खड़े हुए तो एक सेठ ने पीतल महंगी बताई। तो उन्होंने कहा फलां जगह तो इतने रुपए की मिल रही है, तुम्हारी कैसी इतनी महंगी है? तो पीतल वाला बोला बाबूजी ऐसी खुदरंग पीतल पूरे बाजार में ना मिलेगी। तो मैंने अपने प्रोफेसर पिता से पूछा बाद में कि खुदरंग क्या है? तो उन्होंने बताया खुदरंग वो है जिसका रंग सिर्फ उसका हो, बाकी किसी के पास ना हो। तो मैं राहत इंदौरी को बुलवाना चाहता हूं जो हिंदुस्तान का खुदरंग शायर। जोरदार तालियों के साथ बुलाइएगा।
सुनिए dosto के ungliyaan yun na sab par uthaya kro, ungliyaan yun na sab par uthaya kro, kharch karne se pehle kamaya kro.
वाह, उठाया, अच्छा है, वाह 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 वाह, अच्छा है।
ungliyaan yun na sab par uthaya kro, ungliyaan yun na sab par uthaya kro, kharch karne se pehle kamaya kro.
खर्च करने से पहले, से पहले कमाया करो।
और zindagi kya hai, zindagi kya hai khud hi samajh jao ge, barishon mein patange uthaya kro.
हम्म, वाह,
zindagi kya hai khud hi samajh jao ge, zindagi kya hai khud hi samajh jao ge, barishon mein patange uthaya kro. shaam ke baad tum jab sahar dekh lo. Jitna maine mehsoos kiya hai is sher mein aap bhi mehsoos karenge, isliye ki aap bhi wahin se hain jahan se main hoon. shaam ke baad tum jab sahar dekh lo, kuch faqeeron ko khana khilaya kro.
आ वाह वाह
shaam ke baad tum jab sahar dekh lo, shaam ke baad tum jab sahar dekh lo, kuch faqeeron ko khana khilaya kro.
वाह, कुछ फकीर,
Doston se mulaqat ke naam par
<laughs>
neem ki pattiyun ko chabaya kro. Doston se mulaqat ke naam par neem ki pattiyun ko chabaya kro. Aur chand soraj kahan, apni manzil kahan, chand soraj kahan, apni manzil kahan, aise waison ko munh mat lagaya kro.
वाह। एक बार जोरदार तालियां Dr.rahat indauri साहब के लिए। उर्दू गजल और हिंदी कवि सम्मेलन मुशायरे का एक ऐसा खुदरंग नाम, अ, जिनको सुनने के लिए पूरी दुनिया में लोग इकट्ठे होते हैं। और।